कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात walmart के CEO से हुई। कि उनकी कंपनी अगले तीन चार वर्षों में ही भारत में अस्सी हजार करोड़ रुपए के सामान का export करने लगेगी। हमारे जो युवा logistics और supply chain sector में काम करना चाहते हैं, ये इनके लिए बहुत बड़ी खबर है। कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात walmart के CEO से हुई। उन्होंने विश्वास जताया कि उनकी कंपनी अगले तीन चार वर्षों में ही भारत में अस्सी हजार करोड़ रुपए के सामान का export करने लगेगी। हमारे जो युवा logistics और supply chain sector में काम करना चाहते हैं, ये इनके लिए बहुत बड़ी खबर है। Cisco के CEO ने भी अपनी भारत यात्रा के दौरान मुझे बताया कि वो भारत में बने आठ हजार करोड़ रुपए के प्रोडक्ट्स के export का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं। कुछ दिन पहले ही एप्पल के CEO भी भारत आए थे। भारत के उज्जवल भविष्य और खासकर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को लेकर वो भी बहुत विश्वास से भरे हुए थे। दुनिया के मशहूर सेमीकंडक्टर कंपनी एनएक्सपी, इसके टॉप एग्जीक्यूटिव भी हाल ही में मुझसे मिले हैं। वो भारत के सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के निर्माण और उसके सामर्थ्य को लेकर बहुत पॉजिटिव है। फॉक्सकॉन ने भी भारत में अनेक प्रोजेक्ट्स में हजारों करोड़ रुपए का निवेश शुरू कर दिया है। अगले एक सप्ताह में दुनिया की बड़ी कंपनियों के बहुत सारे CEO से फिर से एक बार मेरे मिलना होने वाला है। वे सभी भारत में निवेश के लिए जोश से भरे हुए हैं।